Hello students, how are you? आज हम साहित्य पुस्तक का पाठ पाँच माउंट आबू पढ़ेंगे। आप भी अपनी पुस्तक का पृष्ठ तैंतालीस फोर्टी थ्री खोल लें और ऑडियो रिकॉर्डिंग सुनते हुए साथ साथ पुस्तक से पढ़ें। इस बार तो गर्मियों की छुट्टियों में आप किसी पर्वतीय स्थल की सैर पर जा नहीं पाए होंगे, तो चलो इस पाठ के द्वारा हम घर बैठे ही इस पर्वतीय स्थल की यात्रा कर लेते हैं। तो पढ़ते हैं पाठ पाँच माउंट आबू। तो पहले हम लेखक ने जो इसके बारे में पंक्तियाँ लिखी हैं ऊपर, पहले हम वो पढ़ते हैं। हमारे देश में विभिन्न राज्य हैं। इन राज्यों में घूमने के अनगिनत स्थान हैं। रंग बिरंगे राजस्थान का एकमात्र पर्वतीय प्रदेश माउंट आबू, एकमात्र मतलब ओनली वन, माउंट आबू एक अद्भुत पर्यटन पर्यटन स्थल है। पर्यटन स्थल मतलब घूमने फिरने का स्थान। आओ माउंट आबू के बारे में पढ़कर जानें। माउंट आबू राजस्थान का एकमात्र पर्वतीय पर्यटन स्थल है। इस पर्वतीय स्थल पर, पर्वतीय मतलब पहाड़ी, हिली प्लेस पर वे सभी विशेषताएँ मौजूद हैं जो प्रकृति प्रेमियों को, प्रकृति प्रेमी मतलब नेचर लवर्स को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। आकर्षित, अट्रैक्ट, खींचती हैं अपनी ओर। झील का किनारा, ऊँचे घने वृक्ष, ऊँचे नीचे टेढ़े मेढ़े रास्ते, डूबते सूरज का मनोरम दृश्य, मनोरम मतलब मन को अच्छा लगने वाला, सहज ही प्रकृति प्रेमियों को, सहज मतलब बड़ी सरलता से, वेरी इजीली, प्रकृति प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। माउंट आबू सिरोही जिले में गुजरात की सीमा से सटी अरावली पर्वत श्रृंखला के दक्षिण पश्चिम में स्थित है। तो माउंट आबू कहाँ है? राजस्थान का जिला सिरोही, जो गुजरात की सीमा के सटी मतलब के साथ लगा हुआ जो अरावली पर्वत श्रृंखला है, जो माउंटेन रेंज है अरावली के दक्षिण पश्चिम में ये स्थित है। वैसे तो वर्ष भर यहाँ सैलानी आते रहते हैं, सैलानी मतलब यात्री, पर्यटक, पर टूरिस्ट भी कह सकते हैं। पर गर्मियों में तो यहाँ सैलानियों का सैलाब उमड़ पड़ता है। सैलाब मतलब जैसे बाढ़ आ जाती है, बहुत ज़्यादा रश होता है, बहुत भीड़ होती है यात्रियों की। यहाँ नक्की झील के पास, झील मतलब lake, Nakki is the name of the lake, Nakki झील के पास शाम के समय घूमना व बोटिंग करना पर्यटकों को विशेष रूप से प्रभावित करता है। नक्की झील राजस्थान की एक ऐसी झील है जो सर्दियों में अक्सर जम जाती है, सर्दियों में इसका पानी जम जाता है। झील के किनारे स्थित यहाँ के मुख्य बाजारों में शाम को एक मेला सा लगता है। यहाँ बिकने वाली अधिकतर दुकानों पर राजस्थानी व गुजराती छाप नजर आती है। तो यहाँ पे इसके किनारे पर जो दुकानें हैं वहाँ पर राजस्थानी व गुजराती चीज़ें मिलती हैं। छाप का मतलब उस वहाँ की वस्तुएँ अधिकतर मिलती हैं वहाँ, यहाँ। कहा जाता है कि देवताओं ने अपने नाखूनों से, नाखून मतलब नेल्स, इस झील को खोदा था, इसलिए इसका नाम नक्की झील पड़ा। नक्की झील से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित दिलवाड़ा मंदिर नाम है मंदिर का। पाँच जैन मंदिरों का समूह है। तो दिलवाड़ा मंदिर क्या है? जैन, जो जैनिज्म आपको पता है ना, तो जैन मंदिर हैं वहाँ पे पाँच। आ, ये मंदिर संगमरमर पर शानदार कारीगरी कारीगरी का अद्भुत नमूना है। इस इन मंदिरों का निर्माण ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी के बीच हुआ था। प्रमुख मंदिर में बावन छोटे मंदिरों वाला गलियारा है। गलियारा मतलब कॉरिडोर, जिसमें जिनमें जैन तीर्थकरों की प्रतिमाएँ हैं, मतलब मूर्तियाँ। कहा जाता है कि 1500 कारीगरों ने 14 वर्ष तक काम किया था, तब इन खूबसूरत मंदिरों का निर्माण हुआ था। मतलब 14 इयर्स तक उन्होंने लगातार 1500 जो कारीगर मतलब वर्कर्स थे उन्होंने यहाँ पे काम किया, तो ये खूबसूरत मंदिर बने। दिलवाड़ा मंदिर से पाँच किलोमीटर आगे बढ़ने पर स्थित है अचलगढ़ का किला। किला मतलब दुर्ग, फोर्ट, जैसे लाल किला है। यह परमार राजाओं द्वारा बनवाया गया था। बाद में राणा कुंभा ने इसका पुनर्निर्माण करवाया। पुनर्निर्माण मतलब रीबिल्ट करवाया, फिर से इसको निर्माण, इसका मतलब इसमें कुछ रेनोवेशन करवाई होगी। यहाँ अचलेश्वर नाम, यहाँ अचलेश्वर महादेव के नाम से भगवान शिव का मंदिर है। अचलेश्वर, अचल है जो ईश्वर, ये संधि है, दो वर्ड्स को जोड़कर एक बनाया गया है। अचल मतलब जो स्थिर हो, स्टेबल, जो हिले ना, ईश्वर, और वो कौन है? महादेव। तो अचलेश्वर महादेव के नाम से भगवान शिव का मंदिर है। मंदिर के पीछे मंदाकिनी कुंड है। यहाँ सोलहवीं शताब्दी में बने कलात्मक जैन मंदिर भी हैं। माउंट आबू पर एक सनसेट पॉइंट है, जहाँ अस्तगामी सूर्य के अप्रतिम सौंदर्य व बदलते रंगों की अभूतपूर्व छटा को देखते हुए दर्शक आत्मलीन हो जाते हैं। तो एक सनसेट पॉइंट, सनसेट पॉइंट मतलब पॉइंट मतलब जहाँ पे सूर्य डूब, सूर्य डूबने का दृश्य नजर आता है जहाँ से। तो अस्तगामी मतलब जो अस्त हो रहा सूर्य, उसके सुंदर नज़ारे को देखकर और बदलते रंगों, जब सनसेट होता है तो उसमें कलर्स भी बहुत से स्काई में नज़र आते हैं ना, तो उनकी अभूतपूर्व छटा मतलब ब्यूटी, सौंदर्य देखकर जो दर्शक हैं वो आत्मलीन हो जाते हैं, मतलब अपने में खो जाते हैं, डूब जाते हैं। माउंट आबू में मेंढक के आकार की एक चट्टान भी है जिसे टोड रॉक के नाम से जाना जाता है। यहाँ नन रॉक नाम की एक और चट्टान है जिसे देखकर लगता है जैसे कोई स्त्री घूंघट निकालकर बैठी है। स्त्री मतलब एक महिला।
lady. माउंट आबू से 15 किलोमीटर की दूरी पर अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊँची चोटी गुरु शिखर स्थित है। यहाँ पहुंचकर ऐसा लगता है मानो हम बादलों के बीच पहुँच गए हैं। यहाँ से नीचे देखने पर बड़ा ही अद्भुत दृश्य दिखाई देता है। अपने अंदर विभिन्न मनमोहक स्थलों व आकर्षणों को समेटे माउंट आबू एक ऐसा पर्यटक स्थल है जो यहाँ आने वाले पर्यटकों को आत्मविभोर कर देता है। तो इतना ही था ये आपका आज का पाठ। आज आपने इसे फिर से पढ़ना है और इसका वाचन अभ्यास करना है ताकि आप रीडिंग परफेक्टली कर सको। इस पाठ का अभ्यास कार्य मैं आपको बाद में सेंड करूंगी। So till then bye bye.